आज हमें दिशाओं के बारे में पढ़ना है और हम दिशाओं में पहले नॉर्थ को स्टार्ट करेंगे, प्रारंभ करेंगे। ये आपको दिख भी रहा होगा, ऊपर में नॉर्थ है। नॉर्थ के अब में से बहुत सारे लोग काफी चीजें जानते भी होंगे, लेकिन जो यहाँ मैं अपना कुछ ऑब्जर्वेशन बताऊंगा और उसके पीछे का कुछ लॉजिक्स आपको वैदिक वास्तु का भी दूंगा, तो फिर आप कुछ और अच्छे से रिलेट पर, कर पाएंगे। नॉर्थ यानी उत्तर दिशा, दिशाएं जैसे आपको पता है, इसके पीछे हमारा फाइव एलिमेंट समाप्त हुआ। तो फाइव एलिमेंट का फर्दर डिवीजन सोलह दिशाओं में आपके सामने है। जैसे वाटर एलिमेंट हमने पढ़ा था, तो ये जो ब्लू कलर की आपको जो भी ये लाइन दिख रही है, मेरे माउस का पॉइंटर सामने है, तो ये पूरा वाटर एलिमेंट का क्षेत्र है, यानी उसकी जोन्स हैं। चार जोन आते हैं, सभी जोन के अलग अलग एट्रीब्यूट्स होते हैं, यानी उनकी विशेषता होती है। और जब आप ग्रेडिंग करते हैं तो कोई भी दिशा सेंटर से स्टार्ट होती है, सेंटर से लेके और पूरे घर के आउटर वॉल तक तो वो स्टार्ट होगी। तो ये आपके सामने है नॉर्थ डायरेक्शन। अब ये नॉर्थ मनी एंड अपॉर्चुनिटी का है, यानी मनी भी देता है, पैसा भी देता है, जीवन में आगे बढ़ने का अवसर भी देता है। यानी आपके जीवन में जो भी आने वाली है, चाहे वो वस्तु हो, व्यक्ति हो, वो नॉर्थ बताएगा। ये वाटर एलिमेंट का क्षेत्र है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर वाटर से संबंधित, राजेंद्र जी क्या मार्क कर रहे हैं स्क्रीन पे, आपके द्वारा मार्किंग वाला साइन आ रहा है, मार्क मत कीजिए। तो ये वाटर का ये जोन है, इसका मतलब ये हुआ कि वाटर से संबंधित जो भी एट्रीब्यूट्स हैं वो इस जोन में अच्छे रिजल्ट देते हैं। जैसे यहाँ पे यदि पानी हो, वाटर का रिसोर्स हो गया, पानी के साथ साथ यहाँ पे यदि ब्लू कलर है तो अच्छा है, अंडरग्राउंड वाटर टैंक है तो अच्छा है, यहाँ का फ्लोर लेवल डाउन है तो अच्छा है। कंडीशनल रूप में स्पेस एलिमेंट भी यहाँ पे अच्छा होगा और एयर एलिमेंट भी यहाँ पे अच्छा होगा। कंडीशनल क्यों बताया गया है? क्योंकि जब तक आप उस जोन के स्ट्रेंथ को डिसाइड नहीं करेंगे तब तक ऐसा नहीं कहा जा सकता कि यहाँ पे हर एक कंडीशन में एयर अच्छा ही होगा या स्पेस अच्छा ही होगा। यदि ये जोन वीक है और यहाँ पे ऑल फिर आपने एयर एलिमेंट वाले ऑब्जेक्ट्स रख दिया, प्लांट्स लगा दिया, तो क्या होगा, और वीक कर देगा, इस जोन के अच्छे एट्रीब्यूट्स नहीं मिलेंगे। ये जोन यदि एक्सटेंडेड है और यहाँ पे आपने स्पेस एलिमेंट डाल दिया, व्हाइट कलर ला दिया, आयरन के ऑब्जेक्ट्स रख दिया, तो क्या होगा, इतना अपॉर्चुनिटी आएगा, एक कंफ्यूजन वाला स्टेट आपके सामने हो जाएगा। तो इसलिए कंडीशनल मैंने बोला है, क्योंकि इस नॉर्थ जोन के लिए वाटर एलिमेंट तो इसका अपना है ही, बाकी जो दो एलिमेंट हैं एयर और स्पेस वो फ्रेंडली हैं। तो वो फ्रेंडली हैं तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेंगे, बैलेंसिंग में या तो थोड़ा बढ़ा देंगे या थोड़ा कम कर देंगे, तो उस आधार पे चीजें दिखेंगी। जो आपने वाटर का एट्रीब्यूट्स पढ़ा है तो उसी में से नॉर्थ वाले एट्रीब्यूट्स को हमें निकाल लेना है। पैसे नहीं आ रहे हैं तो हमें नॉर्थ जोन को देखना होता है, अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है तो हमें नॉर्थ जोन देखना होता है, दुकान में ग्राहक नहीं आ रहा, आपके बिजनेस में क्लाइंट नहीं आ रहा, तो हमें नॉर्थ जोन को देखना है। अब एक्चुअल में नॉर्थ जोन को देखना क्या होता है, तो ये नॉर्थ जोन में यदि वास्तु दोष होगा तो इसके जो एट्रीब्यूट्स हैं वो प्रॉपर आपको मिलेंगे नहीं। अब वास्तु दोष कैसे रिलेट करेंगे, तो एक तो फाइव एलिमेंट थ्योरी के अकॉर्डिंग जो पीछे आपने पढ़ा है, नॉर्थ वाटर एलिमेंट में आता है, तो वाटर के लिए जो प्रॉब्लमेटिक है, तो वाटर के लिए प्रॉब्लमेटिक क्या है, फायर। यानी यदि नॉर्थ डायरेक्शन में फायर आ गया किसी भी फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में कैसे हो सकता है, यदि नॉर्थ के वॉल पे रेड कलर हो, ऑरेंज कलर हो, पिंक कलर हो, तो क्या होगा, फायर आ गया। फायर आएगा तो नॉर्थ के जो एट्रीब्यूट्स हैं यानी पैसे का, अपॉर्चुनिटी का प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। जनरली आप लोग देखते होंगे न्यूज़पेपर अभी भी बहुत घरों में आता है, लोग पढ़ते हैं, या फेसबुक वगैरह पे वास्तु टिप्स में आता है, लिखा रहेगा अपने बेडरूम में लाइट पिंक कलर का प्रयोग कीजिए, अच्छा रहेगा। अब उसको देख के लोग यूज कर लेते हैं। अरे पहले ये भी तो समझ लें कि वो लाइट पिंक उसने बोल दिया हमारा बेडरूम किस जोन में है, उसको पता है कि हम क्या यूज कर रहे हैं, कहाँ हमारा रिक्वायरमेंट क्या है, हमारी वास्तु की स्थिति क्या है, वो कुछ नहीं, वहां से हमने उठा लिया। तो ऐसा नहीं है, वास्तु के जो भी आपको चेंजेस करना होगा वो स्ट्रिक्टली आपके पास अपना घर का मैप हो 16 जोन का, उसके अकॉर्डिंग आपको चीजें डिसाइड करनी है। फायर का कलर यहाँ पे आ जाए तो प्रॉब्लम है, फायर का मेटल यानी कॉपर का कोई ऑब्जेक्ट आ जाए तो प्रॉब्लम है। अब नॉर्थ में आपका बेडरूम है और कॉपर का एक डेढ़ लीटर पानी रखने वाला एक जग होता है, जनरली रात में लोग पानी रखते हैं, सुबह में पीते हैं, उसी में रखा ही रहता है। आपको ये कहे कि क्या उससे प्रॉब्लम होगा, अरे उतने बड़े घर में दस बाई दस का यदि आपका वो जोन एक कमरा है और उसमें एरिया आपका एक जोन का यदि आधा हिस्सा आ रहा हो तो उसमें एक कॉपर का जग क्या प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा? कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा, सिंपल सी बात है। तो इस स्थिति में वो ठीक है, चलेगा। लेकिन अब क्या है कि चार पाँच छह ऐसा बर्तन आपने स्टोरेज के फॉर्म में रख दिया, ठीक है, तो वहाँ पे वो प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, वो नहीं रखना। अभी कॉपर का छोटा सा ग्लास है, जग है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर फायर के एट्रीब्यूट्स क्या है? हीटर है, आप वहाँ पे यूज कर रहे हैं। लाल जो गैस सिलेंडर होते हैं, रेड कलर के होते हैं, फायर के ही एट्रीब्यूट्स है, उसको आपने वहाँ रख दिया तो वहाँ पे क्या होगा, वो प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। यानी फायर कंप्लीटली यहाँ से हटाना ही पड़ेगा, यहाँ पे नहीं होना चाहिए। फायर होगा तो क्या होगा, इसके एट्रीब्यूट्स डिस्टर्ब हो जाएँगे पूरी तरह से। अब इसके लिए दूसरा डिस्ट्रक्टिव होता है अर्थ, यानी अर्थ एलिमेंट जब इस नॉर्थ में आएगा तो क्या होगा, इसके एट्रीब्यूट्स रुक से जाएँगे, स्टॉप हो जाएगा। डिस्टर्ब होना और स्टॉप होने में अंतर है, ठीक है। एट्रीब्यूट्स डिस्टर्ब हो गया यानी कहीं से कुछ भी नहीं देखेगा, एक बर्बादी वाली स्थिति। और रुक जाना यानी रुक गया, लगेगा कि अरे आ रहा है, जैसे दलदल में होता है ना, दलदल में हम फंसते हैं तो लगता है कि अब, अब निकल जाएँगे, वो सामने दिख रहा है आ जाएगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो वो स्थिति अर्थ एलिमेंट आता है जब नॉर्थ में तो होगा। अर्थ का क्या है, येलो कलर है। अर्थ क्या है, स्टोरेज है। फिर अर्थ क्या है, उसके जो मेटल होता है यानी ब्रास, वो है, वो आएगा तो यहाँ पे क्या करेगा, प्रॉब्लम। जब अर्थ एलिमेंट यहाँ पे आता है तो चीजें रुक सी जाती हैं, यानी येलो कलर का आपने पेंट करवा लिया तो क्या होगा, जैसे पैसा आता रहेगा, आपका बिजनेस है, सपोज कीजिए कि पहले आपके घर में नॉर्थ में लाइट ब्लू कलर हो या व्हाइट कलर हो, बाद में शादी वगैरह हुआ तो शादी के पहले या फिर फेस्टिवल में जनरली दिवाली के पहले या जो भी आपके यहाँ का आप जो पर्व ज़्यादा प्रमुख होता है उसके पहले लोग पेंटिंग करवाते हैं, दो साल तीन साल, अब प्रत्येक साल उस आधार पे पेंट चेंज हो गया, ठीक है। अब क्या हुआ कि व्हाइट और ब्लू जब तक था तो वास्तु के अकॉर्डिंग आपको सपोर्ट भी मिल रहा था। अब जैसे ही येलो कलर यहाँ पे आया तो क्या होगा, अब ऐसा नहीं कि आपका बिजनेस बर्बाद हो जाएगा। जैसे पहले आपकी दुकान में यदि प्रतिदिन पचास कस्टमर आ रहे होंगे तो येलो कलर के बाद से महीने दो महीने में आप फील करेंगे कि वो कस्टमर के जो नंबर है वो डिक्रीज हो रहे हैं, धीरे धीरे कम हो रहे हैं।
तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो जो आना चाहिए वो आ नहीं रहा है। वहीं क्या होता है, यदि यहाँ पे रेड कलर हो जाए तो एकदम से ही डिस्टर्ब हो जाएगी आपका बिजनेस, किसी न किसी प्रकार से आपके पैसे का नुकसान चालू हो जाएगा, आएगा ही नहीं। तो अर्थ यदि यहाँ पे है तो अर्थ को भी हटाना होगा। यदि आपने यहाँ पे स्टोरेज रख दिया, यानी कलर के हिसाब से चीजें सही हैं और आपने यहाँ पे सामान भर दिया और फर्श पे फ्लोर लेवल पे भी आपने सामान इस तरह से रख दिया कि फ्लोर पे अब झाड़ू भी नहीं लग सकता, पोछा भी नहीं लग सकता, तो क्या होगा, अर्थ एनर्जी क्रिएट हो गई। अब जब भी नॉर्थ में यानी वाटर में अर्थ आएगा तो प्रॉब्लम तो मिलेगा देखने को। तो ये नॉर्थ के जो भी एट्रीब्यूट्स हैं वो एकदम रुक से जाएंगे। अब एक चीज मन में आता है लोगों को कि एक ही घर है, चार से पांच लोग होते हैं और नॉर्थ जोन एक है, यानी घर में पांच लोग हैं, छह लोग हैं, जोन एक ही है, इसी जोन में कोई एक वास्तु दोष है, तो सभी लोग पर एक जैसा रिजल्ट नहीं दिखता है। वो बात होता है, ये फैक्ट है। तो सभी पर एक जैसा इसलिए नहीं दिखता है कि हर एक आदमी के अपने एट्रीब्यूट्स भी हैं, अपने नेचर भी हैं, पहला। दूसरा, सबके अपने अपने कर्म हैं, कर्मों के प्रकार हैं। अब एक बंदा पढ़ रहा होगा तो उस पर तो फाइनेंस का प्रॉब्लम तो दिखेगा नहीं, सिंपल सी बात है। यदि एकेडमिक एजुकेशन में है, वन टू थ्री फोर फाइव किसी भी एट नाइन टेन किसी भी क्लास में एकेडमिक एजुकेशन में है तो उस पर जनरली आपको उसका इफेक्ट नहीं दिखेगा। नहीं, कोई हाउस वाइफ है, घर में है तो उनको इस फाइनेंस पैसे, कोई दूसरा उनका काम नहीं है तो उन पर भी नहीं दिखेगा। इवन एक बंदा नौकरी में है, आपको ध्यान होगा मैंने क्लास के स्टार्टिंग डे वन या डे टू के क्लास में बताया था कि जो सतह वाली प्रकृति के लोग होते हैं उनमें जनरली वास्तु दोष का प्रभाव कम होता है। ज्यादातर लोग जो नौकरी करते हैं वो सतह प्रभाव वाले होते हैं, अधिकतम उनका वैसा नेचर होता है, बहुत कम ही होंगे जो ऐसा मिल जाएगा। क्योंकि कम से मैं ये बता रहा हूँ कि सतह वाले सेटिस्फाई हो जाते हैं, मतलब जो है वो चलने दो, ठीक है, ठीक है, ऐसा रहेगा। अब उसमें भी क्या है कि अब जिनको आगे बढ़ना है, ग्रोथ लेते हैं, छह महीने एक साल इस कंपनी में काम किया, फिर उनको लगा नहीं इससे ज्यादा पोटेंशियल दूसरे में, उसमें निकलते चले गए, तो फिर उनकी प्रकृति बदल गई, रजस में आ गए, तो उनपे दिखेगा। तो जो मतलब सेटिस्फाई है अपने कंडीशन से कि चलो जो जैसा है हम इसी में खुश हैं, तो वैसे लोगों पे आपको उतना वास्तु दोष का प्रभाव नहीं दिखेगा। कोई आदमी लिमिटेड जॉब में है, लिमिटेड कंपनी में है या गवर्नमेंट सेक्टर में है, तो उसके फिक्स है ना पैसे, उसका नॉर्थ कितना भी स्ट्रोंग हो, उसकी सैलरी यदि पचास हजार है तो पचपन हजार तो हो नहीं जाएगी, नहीं, सबका जैसे आना है वैसे ही आएगा। तो उन केसेस में आपको मतलब एक नॉर्मल सी चीजें चलती हुई दिखेंगी, वहां प्रॉब्लम इस फाइनेंस के मैटर में नहीं दिखेगा। लेकिन एक वैसा बंदा है जो बिजनेस करता है या फिर बिजनेस नहीं भी करता है, कोई भी सर्विस प्रोवाइडिंग वर्क में है, डिलीवरी बॉय है या फिर जो भी उसके अपने काम है, या एमआर है, ऐसे टारगेट वाले बिजनेस में है, तो वहाँ आपको दिखेगा जैसे ही अर्थ आएगा उसका टारगेट रुक सा जाएगा। तो ये आपको दिखेंगे, ध्यान रखना है। अब किसी की शादी नहीं हो रही है, रिश्ते नहीं आ रहे, तो वहाँ पे आपको दिखेगा नॉर्थ का ये दोष है, तो सही रिश्ते नहीं आने देगा। यदि नॉर्थ में फायर है तो लोग रिश्ते आने ही नहीं देंगे, बीच में काट देंगे। यदि नॉर्थ डायरेक्शन में, नॉर्थ जोन में फायर एलिमेंट है तो क्या होगा, कोई ना कोई आपका रिलेटिव हो सकता है, पड़ोसी हो सकता है, कोई भी बंदा होगा, एक निगेटिव बात कर देगा वहाँ। इससे क्या होगा कि वो रिश्ता टूट जाएगा, खत्म, मतलब वो आएगा ही नहीं, आदमी इंटरेस्ट ही जनरेट नहीं करेगा। लेकिन यदि यहाँ पे अर्थ होगा तो क्या होगा, अर्थ होगा तो क्या होगा कि आपको भाया मीडिया कोई ना किसी न किसी के माध्यम से ऐसा होगा कि वो बंदा इंटरेस्टेड है आपके यहाँ रिश्ता करने में, उसने बात भी चलाई, उसका मन मुझे लग गया कि हाँ वो आपके यहाँ इंटरेस्टेड है, करेगा, वो लोग आएँगे, लेकिन पता चला कि वो आए ही नहीं, यानी दिखा लेकिन वो एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ, यानी जो पहला बिगिनिंग स्टेप होना चाहिए वो ही नहीं हुआ, तो वो अर्थ के कारण आपको रिश्ता में देखने को मिल जाएगा। तो इसके वास्तु दोष फायर का हिसाब से आपने समझ लिया, फायर एलिमेंट के अनुसार, अर्थ एलिमेंट के अनुसार समझ लिया। टॉयलेट किसी भी जोन में प्रॉब्लम क्रिएट करता है तो यहाँ भी है, प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। यदि यहाँ पे टॉयलेट है तो वो प्रॉब्लमेटिक होगा, ठीक है। टॉयलेट ना हो तो बेटर कंडीशन है, यदि है तो इसका ट्रीटमेंट करना होगा। वो किस कॉन्सेप्ट पे होता है, आगे जब हम पूरा जोन पढ़ लेंगे तो फिर उन वास्तु दोष की रेमेडीज पे चर्चा करेंगे। तो अभी यहाँ समझिए कि टॉयलेट ना हो तो बेटर है, यदि है तो क्या होगा, फिर ट्रीटमेंट करना होगा। डस्टबिन यहाँ नहीं होना चाहिए, डस्टबिन होगा तो क्या होगा, यहाँ पे डस्टबिन होने के मुझे दो तीन घरों में और इटसेल्फ एक मेरे अपने घर में भी स्किन डिजीज का प्रॉब्लम देखने को मिला है। यानी नॉर्थ में यदि आपका डस्टबिन आ गया तो स्किन अब ये आवश्यक नहीं है कि जिनके भी नॉर्थ में डस्टबिन होगा तो स्किन डिजीज होगा ही। एक्चुअल में स्किन डिजीज के लिए कुंडली में बुध, केतु, शुक्र का रोल होता है, ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। थर्ड और एट्थ हाउस, थर्ड और सिक्स हाउस का रोल होता है, समझ रहे हैं। तो कुंडली में कहीं ना कहीं उसकी प्रॉमिस होगी, तो ये कॉम्बिनेशन क्या करता है, उसको एक्टिवेट कर देता है पार्टिकुलर। तो ये चीज, जैसे मुझे एक बार सोराइसिस की समस्या हुई थी, सोराइसिस का यहाँ आप लोगों को पता होगा, उसमें बहुत ही चर्म रोग का सबसे खराब बीमारी उसको माना जाता है। जनरली हाथों में हो जाता है, उंगलियों में हो जाएगा, यहाँ पे पीछे की तरफ बाल जहाँ इंड होता है यहाँ पे हो जाएगा, पैरों में हो जाएगा, और चमड़े उसमें काफी ज्यादा बनते हैं, अपने आप फॉर्मेशन उनका ज्यादा होता है और वो जल्दी उतर जाते हैं। एलोपैथ में उसका कोई ट्रीटमेंट ही नहीं है। तो ये एक डेढ़ साल तक काफी मैं परेशान रहा, फिर धीरे धीरे वो चीजें ठीक हुई।
ऐसा प्रॉब्लम हुआ इसलिए था कि एक्चुअल में जो मेरा घर था जिसमें मैं रहता हूँ वो लोकेशन गूगल अर्थ पे आ नहीं रहा था, मतलब डिग्री गूगल अर्थ से डिग्री ली नहीं गई थी, क्योंकि काफी मैंने ट्राई किया उसमें ये क्लियर दिख ही नहीं रहा था। ये मेरा घर ही नहीं, आसपास के मतलब ये पूरा मोहल्ला ही मान लीजिए, वो क्लैरिटी ही नहीं थी। अब हमने मैग्नेटिक कंपास से इसको लिया, दो आमने सामने घर हैं, दोनों तीन तीन मंजिल हैं, बीच में दस फीट का सड़क है। तो मैग्नेटिक कंपास से क्या होगा कि बिजली का पोल है वो आगे डिग्री वाला में जब हम चलेंगे तो इस सब पर चर्चा करेंगे, लेकिन थोड़ा सा बता दे रहा हूँ इसलिए कि अब उसमें क्या हुआ कि दस डिग्री का वेरिएशन हो गया था। बिजली का पोल है प्लस मैं जिस बिल्डिंग में रहता हूँ उसमें नीचे की तरफ दुकानें हैं, तो इसके कारण वो शटर वगैरह लगे हुए हैं जो लोहे का होता है पूरा, सामने वाला में भी वही सिचुएशन है। अब बीच में दस फीट का गैप, आप जाएंगे कहाँ, अपने बिल्डिंग से पांच फीट तक जाएंगे तब भी वो प्रॉब्लम है, तो वो वेरिएशन हो गई थी। इसके कारण क्या हुआ था कि डिग्री चेंज होने के कारण जोन बदल गया था। यानी एक्चुअल में जो मैं जिस समय जिसको नॉर्थ समझ रहा था वो नॉर्थ ना होके एन एन डब्ल्यू था, समझ रहे हैं, जो कि बाद में फिर जैसे ही फ्रेश हुआ, मैं लगातार चेक करते रहता था गूगल अर्थ पे, तो जैसे ही फिर अपडेट हुआ उसका आधार पे जब बनाया तो पता चला वो प्रॉब्लम हुई थी क्यों, मतलब वो दवा से सही हो गया, लेकिन वो बाद में समझ में आया जब मैंने गूगल अर्थ से डिग्री लेके वेरीफाई करके फिर दूसरा नक्शा बनाया तो क्लियर हुआ। और ऐसा दो तीन घरों में और दिख चुका है। तो कहीं ना कहीं वो कुंडली में योग होंगे जो यहाँ पे डस्टबिन आने के कारण और एक्टिवेटेड हो जाता है। एक चीज और देखिएगा, नॉर्थ वेस्ट में फिर यदि डस्टबिन आएगा तो चेहरे में आपका, खासकर लेडीज में भी ऐसा ऑब्जर्वेशन चार पांच केसेस में मिला है, कुछ ना कुछ दाने जैसा निकल जाएगा फेस में, ठीक है। वो आप मुहासा भी बोल सकते हैं या कुछ एलर्जी इन्फेक्शन भी बोल सकते हैं, एलर्जी भी बोल सकते हैं, ठीक है। मतलब एलर्जी देखने में आता है और फेस पे उसका इफेक्ट देखा गया, ठीक है। नॉर्थ वेस्ट में डस्टबिन का, सिर्फ डस्टबिन ही नहीं, नॉर्थ वेस्ट में कुछ ऐसे वेस्ट प्रोडक्ट्स आप जैसे ब्लेड समझ लो, कैंची समझ लो, रेजर हो गया, ये सब चीजें जो काटने उटने की ये जो काम आ रही है ना, ऐसे इक्विपमेंट्स भी यदि नॉर्थ वेस्ट में है तब भी वो चेहरे में ऐसा हो जाएगा, चेहरा हो गया या फिर ये गले वाला हिस्सा, तो मतलब रिवील होता है, सामने लोगों को दिखता है। तो इस पार्ट में आपको ऐसा प्रॉब्लम, जलन जैसा, ईचिंग वाला, एलर्जी, इन्फेक्शन ये देखने में मिला है, ठीक है। तो यदि किसी को है तो अपना मेडिकल ट्रीटमेंट जो है वो तो करना ही करना है, साथ में इस जोन को भी देख लीजिए और ऐसे कोई ऑब्जेक्ट है तो उनको हटा दीजिए। यहां तक क्लियर है या कोई दिक्कत है बताइए।
आगे बढ़े, ठीक। तो अब यहाँ पे जो मैंने आपको बातें बताई वो नॉर्मली जो इस जोन के एट्रीब्यूट्स हैं और साथ ही साथ जो ये डिस्टर्ब कब होगा, बैलेंस कब होगा, वो चीजें हमने पढ़ी। अब जो मैं बताने जा रहा हूँ वो इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग ये है कि अब यदि आपको मान लो किसी घर में कोई क्लाइंट आपका आता है कि मुझे पैसे से संबंधित प्रॉब्लम यानी पैसा नहीं आ रहा या क्लाइंट नहीं आ रहा या कस्टमर नहीं आ रहा, वो इन द फॉर्म यानी पैसा ही है। तो बेसिकली हम क्या देखते हैं, नॉर्थ जोन को देखेंगे कि चूंकि आ नहीं रहा है, हमारे जीवन में जो भी आने वाली वस्तुएं हैं या व्यक्ति है वो आ नहीं रहा है, इसका मतलब नॉर्थ में प्रॉब्लम है। आपने नॉर्थ जोन को देखा, उसमें जो वास्तु दोष है उनको ट्रीट किया और लगा कि काम हो जाना चाहिए, लेकिन या तो काम नहीं हुआ या जिस अमाउंट में होना चाहिए उस अमाउंट में नहीं हुआ, यानी रिजल्ट आपने एक्सपेक्ट किया 80% का और मिला 40%, ये भी हो सकता है। कुछ कंडीशन में ऐसा भी होगा कि प्रॉब्लम नॉर्थ जोन का ही है, मनी एंड अपॉर्चुनिटी का ही है, लेकिन उस नॉर्थ जोन में प्रॉब्लम नहीं दिखा। समझ रहे हैं? कुछ ऐसे भी कंडीशन आपको मिलेंगे कि वो बंदा ये बोलेगा कि इस घर में मैं पिछले 5 साल से हूं, लेकिन ये प्रॉब्लम पिछले 1 साल से है और उस जोन में पिछले 1 साल में कुछ भी चेंजेस नहीं हुआ है, ऐसा परमानेंट चेंजेस नहीं हुआ जो देख के आप कह सके। तो रीजन ये है कि नॉर्थ को बोला जाता है कुबेर। ध्यान से इस पॉइंट को समझिएगा, नॉर्थ को बोलते हैं कुबेर। नॉर्थ के राइट में जो एन एन ई है उसको बोलते हैं लक्ष्मी, और नॉर्थ के लेफ्ट में जो एन एन डब्ल्यू है उसको बोलते हैं मार्गदर्शक, यानी आपका जो गाइड होता है, जो मेंटर होता है, ठीक है, पथ प्रदर्शक जो होता है वो बोलते हैं। तो ये नॉर्थ जो है इन दोनों से गाइड होता है। ये वैदिक वास्तु का कॉन्सेप्ट मैं आपको बता रहा हूं। नॉर्थ इन दोनों से गाइड होता है, यानी एन एन डब्ल्यू और एन एन ई से। एक नाम को भी यदि हम देख के चले, नॉर्थ क्या है? कुबेर। कुबेर जी क्या करते हैं? देते हैं, धन वहीं देते हैं। इसलिए वास्तु की जो एक रेमेडी है कि ब्रास के कुबेर को नॉर्थ में रखना चाहिए।
नॉर्थ के बगल में एनएनई, जिसको मैंने लक्ष्मी कहा, आप लोगों को पता होगा दिवाली और दशहरे में जो लक्ष्मी पूजा होती है, कहीं आप ध्यान दिए हो, रात में जो पूजा होती है और जो दुकान वगैरह जिनका है वो लोग शाम के समय कराते हैं। स्थिर लक्ष्मी का आपने कहीं नाम सुना होगा, स्थिर लक्ष्मी की पूजा या स्थिर लग्न में पूजा, ठीक है। रात के समय जो पूजा होती है वो सिंह लग्न आता है उस समय। तो स्थिर लक्ष्मी का पूजा यानी सबका ध्येय ये होता है कि मेरे पास जो धन है वो जाए नहीं, उसका नुकसान ना हो। यानी लक्ष्मी क्या है, चंचला होती है। चंचला से मतलब है कि वो आज किसी के यहाँ है, कल किसी के यहाँ होंगी। तो लोगों की कामना स्थिर लक्ष्मी का होता है, यानी जो मेरा है वो बरकरार रहे, ठीक है। यानी लक्ष्मी जी की पूजा और वास्तु के खैर परिप्रेक्ष्य में हम लेके देखें तो लक्ष्मी जी का महत्व यहाँ इसलिए है कि जो आपका है, जो आपका स्ट्रेंथ है, जो आपका नींव है, वो बरकरार रहे, वो टूटना नहीं चाहिए। तो इसलिए वास्तु में लक्ष्मी का महत्व है। और कुबेर क्या है? कुबेर नया देने के लिए, समझ रहे हैं, प्रचुरता के साथ आपको देने के लिए, चाहे वो धन है, धन के रूप में जो अवसर है वो देने के लिए कुबेर महत्वपूर्ण है। और वो सही अपॉर्चुनिटी आप तक आए, सही तरीके से क्लिक हो, उसके लिए वो एन एन डब्ल्यू जो मैंने मार्गदर्शक बोला, जो गाइड बोला, वो महत्वपूर्ण होता है, वो इंपॉर्टेंट होता है। क्लियर है? तो नॉर्थ को जब हमें देखना है, यानी नॉर्थ से संबंधित प्रॉब्लम को देखना है, तो हमें नॉर्थ के साथ साथ एन एन डब्ल्यू और एन एन ई को भी देखना होगा। आप में से कहीं कुछ लोग यदि इंडस्ट्री की वास्तु करते होंगे या भविष्य में कहीं करें, वैसे इंडस्ट्री का कॉन्सेप्ट तो अलग होता है, कंप्लीटली बदल जाता है। कंप्लीटली इसलिए बदल जाता है कि जैसे यहाँ तो हम घर के हिसाब से देखेंगे कि नॉर्थ में क्या होगा, एन एन ई में क्या होगा। सपोज कीजिए कि एक फैक्ट्री है जिसमें गैस सिलेंडर ही बनता है, हीटर ही बनता है, वो तो सारे जोन में हीटर ही रखेंगे ना, वहां तो कोई फायर एयर से कोई मतलब नहीं है। नहीं, एक गोदाम है तो उसमें ऐसा थोड़ी है कि जिसमें गैस सिलेंडर रखा हुआ है वो सिर्फ साउथ में ही रखा जाएगा, बाकी जोन में क्या रखा जाएगा, ऐसा नहीं है। तो उसके कॉन्सेप्ट अलग हो जाते हैं। लेकिन वहां का एक चीज मैं आपको बता रहा हूँ, जिस फैक्ट्री में मशीनें ज्यादा बिगड़ती हैं उसका एक रीजन एन एन ई का दोष भी होता है, नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट का। ध्यान से इस पॉइंट को समझ लीजिएगा, जिस फैक्ट्री में मशीनें ज्यादा बिगड़ती हैं उसके एन एन ई में दोष होना, ये भी पॉसिबल है कि भले और भी वास्तु दोष हो सकते हैं, लेकिन एक स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी ये है कि एन एन ई का वास्तु दोष। अब है कि एन एन ई का वास्तु दोष क्यों? फैक्ट्री के मशीनों को बिगड़ने के लिए। एन एन ई क्या है? लक्ष्मी है।
फैक्ट्री जब मशीनें बिगड़ती हैं तो आप उसके रिपेयरिंग के लिए कौन सा पैसा लगाते हैं? मतलब जो आपका सेविंग्स है, सेकंड हाउस आपकी कुंडली के अकॉर्डिंग हम देखें तो जो आपका बचत है, जो आप सेविंग्स है, वो पैसा ही आप उसमें लगाते हैं। यानी जो स्थिर लक्ष्मी की आपकी कामना है कि जो स्टेबल वेल्थ आपके पास होना चाहिए, वही पैसा आपका उसमें चला जाता है। समझ रहे हैं? तो आप नुकसान उठाते हैं। माल आपका कम निकल रहा है, आप नुकसान में नहीं है, प्रॉफिट नहीं हो पा रहा है ना। समझिए इस चीज को, डिफ्रेंशिएट कीजिए। पैसे का नुकसान एक अलग मैटर है, पैसा कम आना एक अलग मैटर है। समझ रहे हैं आप? त्रिलोचन जी प्रैक्टिस करते हैं, कुंडली देखते हैं, महीने का आप तीस कुंडली देखते हैं, सपोज कीजिए तीस वास्तु कंसल्ट कंसल्टेशन देते हैं, नेक्स्ट महीने तीस नहीं हुआ, बीस ही हुआ, तो नुकसान कुछ थोड़ी हुआ, वो नुकसान नहीं है, कम आया, दस ही आया, कम आया। लेकिन इसके ठीक उलट कहीं पैसा देना पड़े अनएक्सपेक्टेड खर्चों में, तो वो क्या हुआ, वो नुकसान हुआ। तो वहीं एनएनई जो लक्ष्मी है, यहाँ पे डिस्टरबेंस आती है तो धन का नाश होता है, ठीक है। तो इसलिए यदि धन से रिलेटेड मैटर है, धन आ नहीं रहा, धन का नुकसान हो रहा है, तो आपको एनएनई भी देखना है और एनएनडब्ल्यू भी देखना है। यानी यदि मैं ऐसा कहूं कि नॉर्थ से संबंधित किसी भी समस्या को यदि देखना है तो आपको एक सेट में इन तीनों दिशाओं को देखना पड़ेगा, एनएनडब्ल्यू के साथ में एनएनई तक। क्लियर है? इसमें कुछ पूछना है तो बताइए, फिर हम आगे अगली दिशा की तरफ चलेंगे। राजेंद्र जी, सी डी अग्रवाल जी, नीरज मैम, कोई क्वेश्चन हो तो पूछ लीजिए।
नहीं, मतलब ये त्रिशूल त्रिशूल की आकृति का।
हाँ, त्रिशूल भी हो ही जाएगा, त्रिशूल भी तो हो ही जाएगा यदि सेंटर पे एक लाइन जाती है। हाँ, मान लीजिए।
ब्रह्मा विष्णु महेश इस तरह।
हाँ हाँ, एक त्रिशूल जैसा ही हो जा रहा है, मतलब तीनों डायरेक्शंस को आपको एक साथ एनालाइज करना पड़ेगा। ठीक है,
हम्म।
चलिए तो आगे बढ़ें। ठीक है, अब इस नॉर्थ के बाद हम लोगों को देखना है एन एन ई को।